हे गाइस, देखो म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड का मतलब होता है कि भाई मतलब सेफ एंड सिक्योर और अच्छे कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करना, जहां पर आपको 15 या 20% तक का रिटर्न मिलता हुआ नजर आता है। बिल्कुल यही होता है ना, अच्छी अच्छी जगह पे म्यूचुअल फंड जो है खरीदा जाता है। ये म्यूचुअल फंड ने क्या किया है आप देखोगे ना तो मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये म्यूचुअल फंड कुछ अलग करना चाहते हैं। मतलब ये जाग चुके हैं, इनको वो पता चल चुका है जो पूरी दुनिया में कुछ लोग ही समझ पाते हैं। कैसी कंपनी में इन्होंने स्टेक खरीदा एक बार देख लोगे ना तो आपको लगेगा कि भाई ये क्या हो रहा है आजकल के डेट में। देखते हैं यहाँ पर म्यूचुअल फंड ने जो ख़रीदा है मल्टी बैगर, यहाँ पर देख सकते हो chemical stock है। हम देखो जो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि मतलब बड़ी बड़ी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करते हैं ताकि उनको लगता है कि वो सेफ़ हैं, उनको लगता है कि वो सेफ़ है। लेकिन ये जो म्यूचुअल फंड वाले हैं यहाँ पर कहाँ पर इन्होंने स्टॉक ख़रीदा है, देखिए इन्होंने ख़रीदा है has bought of Punjab Alkalies and chemical limited. देख लीजिए यहाँ पर इन्होंने ख़रीदा है, कंपनी का नाम देख लिया आप लोगों ने। और ये कंपनी देखिए, ये कंपनी का नाम है जो सेवेंटी नाइन रुपीज़ में चला। सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ इस कंपनी में, देखिए ये पहले कंपनी बहुत लंबे समय से कंसोलिडेट ही करता था, देख लीजिए कंसोलिडेट ही करता था। जब स्टॉक भागना स्टार्ट किया तो हज़ारों परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया लोगों को, two thousand two fifty percent तक का रिटर्न निकाल के दिया, ठीक है। आज के रेट में ये स्टॉक देखोगे तो ऑल टाइम हाई पे, हाई पे है कि नहीं, आप खुद ही लोग देखो है कि नहीं है, ऑल टाइम हाई पे। लेकिन फिर भी म्यूचुअल फंड ने ऐसे स्टॉक्स में पैसा लगाया, मतलब खतरों के खिलाड़ी। बात समझ में आ रहा है ना, मतलब यहाँ पर भी वो खरीदने के लिए रेडी है। और वो सबसे बड़ी चीज़ दुनिया में जो सबसे बड़ी चीज़ भाई ये लार्ज कैप नहीं है, सबसे बड़ी चीज़ मतलब ऊपर से छोटी कंपनी है, ऑलरेडी हज़ार गुना दौड़ चुका है, मतलब हज़ार परसेंट कंपनी ने ऑलरेडी रिटर्न दे रखा है, उसके बावजूद भी ये लोग यहाँ पर पैसा लगा रहे हैं। मतलब मुझे लगता है कि ये म्यूचुअल फंड वाले जो लोग हैं कुछ अलग करना चाहते हैं, जो मेरे हिसाब से बहुत बेस्ट है और ऐसे लोगों को सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है। चवन्नी तो कोई भी स्टॉक मार्केट में कमा लेगा बड़ी कंपनियों में लगाकर। और ऊपर से पिछले छः महीने से ये स्टॉक गिरता ही जा रहा है, ध्यान से अगर आप देखिएगा तो पिछले छः महीने से देख लीजिए गिर रहा है कि नहीं गिर रहा, और पता नहीं ये गिरते गिरते कहाँ चला जाएगा। सौ रुपये तक स्टॉक गया था और अभी भी किसी तरीके से नहीं दिख रहा कि ये स्टॉक ऊपर जाने वाला है करके। देख लीजिए लग रहा है क्या ऊपर जाने वाला है, नहीं लग रहा। ऊपर से इसका मुंह भी अगर आप देखिएगा तो नीचे के साइड ही है, मतलब चारों तरफ से कोई उम्मीद दिख रहा है क्या कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा। लेकिन ऐसे स्टॉक्स में पैसा लगा के लोग देखिएगा लाखों से करोड़ों बनाएंगे आराम से, बहुत आराम से देखिएगा बहुत मोटा पैसा कमाएंगे। और केवल 1933 करोड़ का ही मार्केट कैप की कंपनी है और पी देखिएगा तो केवल 20 का है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो अगर आप देखना चाहोगे तो कितना है, तो केवल 20 का ही आपको दिख रहा है यहाँ पर। तो ये है कंपनी। कंपनी जो ज़्यादातर फोकस करती है कॉस्टिक सोडा में कंपनी ज़्यादातर फोकस करती है। उसके साथ साथ और भी प्रोडक्ट है कंपनी के, जैसे कि हाइड्रोक्लोराइड एसिड आपको देखने को मिल जाता है और आ, मतलब बहुत सारे ऐसे लिक्विड टाइप के होते हैं, सोडियम हाइड्रोक्लोराइड आपको देखने को मिल जाता है, हाइड्रोजन गैस आपको देखने को मिल जाता है। देखिए वही चीज़ कंपनी अपने प्रोडक्ट के बारे में बता रही है। कॉस्टिक सोडा से स्टार्ट होता है यहाँ पर, ठीक है, हाइड्रोजन गैस तक ख़त्म होता है। ये ये सारी चीज़ों में कंपनी काम करती है। इनके पास टू यूनिट आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है, टू यूनिट होता है जिसमें पहले में हंड्रेड टन पर डे हो जाता है और दूसरे में मतलब जो है two hundred ton per day हो जाता है। तो दो दो है इनके पास, कोई दिक्कत की बात नहीं है, चलेगा। और इनके पास जो कंबाइंड प्लांट कैपेसिटी आपको देखने को मिल रहा है ये 99,000 टन पर एनम है, ठीक है। कॉस्टिक सोडा भी यहाँ पर आप लोगों को पूरी जानकारी दी जा रही है। जैसे जो कॉस्टिक सोडा वगैरह होता है ये soap, paper, chemical, aluminium, plastic वगैरह में यूज़ किया जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो दूसरा आपको देखने को मिल जाता है हाइड्रोक्लोराइड, हाइड्रोक्लोरिक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड वगैरह। तो ये सारी चीज़ें बताया जा रहा है कि कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो सोडियम हो जाता है, तो ये जैसे कि टेक्सटाइल वगैरह हो जाते हैं या फिर किसी भी तरीके से डिसइंफेक्शन हो जाते हैं, वाटर ट्रीटमेंट वगैरह हो जाता है, ड्रिंकिंग वाटर में यूज़ किया जाता है। ये सारी जानकारी बताया जा रहा है। कंपनी पेपर मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ किया जाता है, सी पी डब्ल्यू में यूज़ किया जाता है, पी वी सी में यूज़ किया जाता है। बाकी अगर कंपनी का आप रेवेन्यू जानना चाहोगे या नेट प्रॉफिट जानना चाहोगे तो दोनों इंक्रीज़ हो रहा, दोनों इंक्रीज़ हो रहा, रेवेन्यू भी इंक्रीज़ हो रहा और नेट प्रॉफिट भी धीरे धीरे इंक्रीज़ हो रहा। नेटवर्थ कंपनी का देख लेते हैं, जो नेटवर्थ आपको देखने को मिल रहा तो नेटवर्थ देख लीजिए किस तरीके से इंक्रीज़ होता जा रहा। टोटल डेट, तो टोटल डेट गिरता जा रहा, मतलब दोनों प्लस पॉइंट ही है। अगर किसी कंपनी में डेट कम होता है तो वो भी प्लस पॉइंट होता है, किसी कंपनी का नेटवर्थ ऊपर जाता है तो ये भी प्लस पॉइंट होता है, ठीक है। लोग बोलेंगे सर ये तो नीचे गया है, डेट तो नीचे गया, तो डेट नीचे जाना ही अच्छा होता है, ठीक है। कैश फ्लो की बात कर लेते हैं तो कंपनी के पास कैश फ्लो दोनों तरफ से, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी और फ्री कैश फ्लो दोनों ही अच्छे हैं और कंपनी अच्छा खासा और ज़्यादा जो है कैश जनरेट कर रही है। तो कंपनी में कैश से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है, बैलेंस शीट में भी सब कुछ ओके है। प्रमोटर्स के पास थर्टी वन परसेंट है, बाकी अदर्स मतलब जो कुछ फॉरेन वाले के पास, कुछ डोमेस्टिक के पास या बाकी सब जो है पब्लिक के पास यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो देखोगे तो केमिकल सेक्टर में तो और भी कंपनी थे, लेकिन इन्होंने देखिए ये छोटे छोटे केमिकल स्टॉक्स पे ही फोकस करते हैं ये लोग, और कुछ म्यूचुअल फंड वाले भी मतलब छोटे स्टॉक्स में पैसा लगाते हैं ताकि उनको बड़ा बेनिफिट देखने को मिले लंबे समय में। कि जो बड़ी बड़ी केमिकल कंपनी है भाई उसमें कोई डाउट नहीं है कि ये अच्छे हैं करके। देखो बड़ी जो कंपनी है वो अच्छा ही है, तभी तो वो बड़ा है। बाकी छोटे कंपनी आपको फास्ट और मतलब बहुत बड़ा रिटर्न निकाल के दे सकते हैं, बड़े कंपनी आप लोगों को छोटे रिटर्न निकाल के देते हैं। तो आपको जो भी बेस्ट लगे आप अपने हिसाब से देखिए। हालांकि उस म्यूचुअल फंड वाले ने थोड़ा रिस्की स्टॉक खरीदा है, लेकिन हाँ भाई वो पैसा बनाएगा भी तो मतलब काफ़ी मोटा बनाएगा। तो इसलिए क्या है कि सब अपने अपने कैपेसिटी के हिसाब से रिस्क लेते हैं लोग। इतना ही बोलूँगा कि कुछ म्यूचुअल फंड वाले जो हैं स्मार्ट हो रहे हैं और म्यूचुअल फंड में भी आजकल के डेट में अच्छा रिटर्न देखने को मिल रहा है। तो बाकी अगर आप म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करते हो तो देखिए कि कहाँ पर ज़्यादा आपको बेटर रिटर्न मिल पा रहा है स्टॉक मार्केट में, या वहाँ पर सेफ कैपिटल भी सेफ होना चाहिए और कौन सा म्यूचुअल फंड आपको कितना ज़्यादा बेनिफिट दे रहा, देख के सोच समझ के। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।